जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? ठीक ठाक। चलिए शुरू करते हैं सी आई। और सी आई आज आपको बनाने के लिए कई तरीका से हम बताएंगे, एक से अधिक तरीका से आप आज जानेंगे सी आई बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा प्रश्न है, ठीक है, दस हजार रुपया है और दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, ठीक है। दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो चलिए पहला तरीका जानते हैं। तरीका पहला फार्मूला से जानते हैं, फिर उसके बाद बिना फार्मूला हम जानेंगे, ठीक है। ए बराबर पी वन प्लस आर बटा सौ पावर टी। चलिए इस पर रख दीजिए आराम से। पी कितना है दस हजार, आर कितना है तो वन प्लस आर है दस बटा सौ पावर टी। जीरो से जीरो कट गए, दस हजार गुना ग्यारह बटा दस गुना ग्यारह बटा दस, दो जीरो सौ दो, दो जीरो कट गए, ग्यारह में ग्यारह से एक सौ एक एस, यानी बारह हजार एक सौ रुपया आपका आया मिश्रधन। आपको निकालना है सी आई, तो आप घटा लेंगे, मिश्रधन में से मूलधन को घटा लेंगे तो सी आई आ जाएगा। बारह हजार में बारह हजार एक सौ में से दस हजार घटाएंगे तो आपका इक्कीस सौ आ जाएगा सी आई आंसर, ठीक है। ये रहा पहला तरीका। तो चलिए भैया अब दूसरे तरीका की ओर बढ़ते हैं। क्या है दूसरा तरीका, मजा आ जाएगा। चलिए दूसरा तरीका, दूसरा तरीका के लिए एक ट्रिक आपको याद रखना होगा, plus minus x plus minus y plus minus x y बटा सौ। चलिए उस पर अगर हम रखेंगे तो हमारा प्लस दस प्लस दस प्लस दस गुना दस बटा सौ, ठीक है। चलिए तो ये आ जाएगा दस और दस बीस प्लस यहां से एक इक्कीस प्रतिशत, ठीक है। तो इक्कीस प्रतिशत आप डायरेक्ट ही निकाल दीजिए, आपके पास दस हजार रुपया मूलधन है, इसका इक्कीस प्रतिशत आप निकाल दीजिए तो आपका इक्कीस सौ रुपया आ गया सी आई। आप इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, दूसरा तरीका हुआ। चलिए अब हम लोग चलते हैं तीसरा तरीका की ओर, है ना। बहुत तरीका है, मजा आ जाएगा, आप किसी भी तरीका से बना लो, ठीक है। धजिया उड़ा देना है भैया, कौआ उड़ मैना उड़, और आपको कहना पड़ेगा मैथ उड़, तो बिल्कुल उड़। बचपन में एक खेल खेले थे, ठीक है, कौआ उड़ मैना उड़ खेले थे ना, तो कौआ उड़ मैना उड़, और हम लोग अब उड़ा देना है मैथ को भी। अगर बोले मैथ उड़ तो आपको बोलना होगा हाँ मैथ उड़। तो आज उड़ाते हैं मैथ को, ठीक है। चलिए तीसरा तरीका की ओर चलते हैं।
तीसरा तरीका हमारा होगा, ठीक है। देखिए तीसरा तरीका के लिए आपको रेशियो याद रखना होगा मेरे प्यारे। रेशियो है दो अनुपात एक, रेशियो है दो अनुपात एक, जब टाइमिंग दिया रहे दो वर्ष तो। चलिए तो दस हजार का दस प्रतिशत निकाल, दस हजार का दस प्रतिशत निकालेंगे तो आ जाएगा एक हजार। एक हजार में मल्टीप्लाई कर दीजिए दो से, क्योंकि रेशियो में हमारा दिया हुआ कितना है, दो है। तो चलिए एक हजार गुने दो, आगे एक हजार निकाले हैं ना, उसी का निकालिए दस प्रतिशत, एक हजार निकाले हैं ना, उसी का निकालिए दस प्रतिशत, तो कितना हो जाएगा सौ। सौ गुना करेंगे एक तो कितना आ जाएगा, ये दो हजार और एक सौ कितना हो गया भैया, इक्कीस सौ, इक्कीस सौ आपका सी आई आंसर आ गया। तो इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं, क्या बात है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं चौथा तरीका की ओर। जी हाँ, चौथा तरीका बिल्कुल आसान। चौथा तरीका, तीसरा तरीका सीख गए, चौथा तरीका आपके पास है दस हजार रुपया, ठीक है, दस प्रतिशत। चलिए पहला साल दस हजार का आप दस प्रतिशत निकालो मेरे प्यारे, तो दस हजार का दस प्रतिशत निकालोगे तो कितना आ जाएगा, एक हजार। अगर कहेगा पहला साल का एस I मतलब साधारण ब्याज तो भी एक हजार, पहला साल का अगर बोलेगा सी आई चक्रवृद्धि ब्याज तो भी एक हजार, ठीक है। अब दूसरे साल ब्याज पर ब्याज लगता है, उसी को चक्रवृद्धि ब्याज कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए एक हजार का दस प्रतिशत, एक हजार तो लगेगा ही दूसरा साल, है ना, एक हजार तो लगेगा ही दूसरा साल, उस पर दस प्रतिशत लगेगा, तो एक हजार का दस प्रतिशत सौ रुपया। क्लियर है। एक हजार पर समझते चलिए ढंग से तरीके से, एक हजार का दस प्रतिशत कितना हो गया, सौ। तो अब हमारा ग्यारह सौ बन गया, ये दूसरा साल का। अगर कहेगा दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज, पूछता है एग्जाम में, दूसरे साल का सिर्फ, तो कितना हो गया ग्यारह सौ। लेकिन पूछा गया है दो वर्ष में, माने दो वर्ष का, तो दो वर्ष में मतलब दो वर्ष का, तो एक हजार और एक हजार, दो हजार और एक, कितना हो गया इक्कीस सौ। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। ये आपका रहा चौथा तरीका। आइए जानते हैं पांचवा तरीका, ठीक है। पांचवा तरीका से भी आप बना सकते हैं। चलिए ठीक है, देखिए एक तरीका आपको जानना पड़ेगा जात का तुलना जात से, जो हमारा वीडियो और भी नहीं देखे हैं, कोई भी चैप्टर हो, जैसे कि अगर मान लेते हैं परसेंटेज पढ़ा रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ा रहे हैं, रेशियो, रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ा रहे हैं, है ना, परसेंटेज पढ़ा रहे हैं, कोई भी चैप्टर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपको, ठीक है, ये आपको ट्रिक अगर नहीं पता है तो थोड़ा सा तो दिक्कत करेगा विद्यार्थी। चलिए हम थोड़ा सा आपको बता दें, तो ये तरीका क्या है समझिएगा, ठीक है। पांचवा तरीका में जात का तुलना जात से यूज होगा, ठीक है। चलिए पी लिखिए और ए लिखिए, तो सौ मैंने लिख दिया, मूलधन हमारा सौ होता है, दस प्रतिशत पे कितना हो जाएगा, एक सौ दस। दो वर्ष है तो दो बार लिख दीजिए मल्टीप्लाई करके, फिर से दस प्रतिशत तो एक सौ दस, रेशियो लगा दीजिए, ठीक है। देखिए ज़ीरो से दो ज़ीरो इधर भी, दो ज़ीरो इधर भी, तो इधर कितना बन गया सौ, इधर कितना बन गया एक सौ इक्कीस। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ तक तो समझ में आ रहा होगा, हमारा मूलधन सौ हो गया, मिश्रधन कितना हो गया एक सौ इक्कीस। मिश्रधन में से मूलधन घटाएँगे तो क्या आ जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। चक्रवृद्धि ब्याज यानी कितना आ जाएगा, एक सौ इक्कीस में से सौ घटाएँगे तो इक्कीस आ जाएगा। तो चलिए अब हम कहेंगे नीचे, यही वाला आपको मैं बोल रहे बोल रहे थे कि आपको सीखना पड़ेगा, कोई भी percentage profit and loss S one percent कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हो, ठीक है, बना रहे हो एस I C I कोई भी एवरेज, ठीक है, तो उसमें ये तरीका हम यूज करते ही करते हैं और ये बहुत ही सरल और बहुत ही आसान कर देता है। इसीलिए एक बार ये तरीका को आपको सीखना चाहिए, ठीक है, एकदम सीखना चाहिए विद्यार्थी, बहुत ही प्यारा और बहुत अच्छा है। तो चलिए हमारा रेशियो से कितना आया है, ठीक है, बिल्कुल अलग सा मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, और बिल्कुल अलग है, ये बहुत अच्छा है। तो ये आपका जो मूलधन दिख रहा है ये कितना है, सौ, ये सौ, ठीक है, सौ हो गया। अब ये सौ जब हो गया, ठीक है, तो हम यहां से मूलधन हमारा कितना हो गया, दस हजार, ठीक है, मूलधन दस हजार। तो मूलधन का तुलना मूलधन से, ये भी हमारा मूलधन है, ये भी मूलधन, तो मूलधन का तुलना मूलधन से, जात का तुलना जात से, जिसको निकालना बगल में गुना, हमको निकालना है सी आई, तो सी आई निकालना है एक सौ इक्कीस में से सौ घटा देंगे तो इक्कीस हमारा क्या आ जाएगा, सी आई। चलिए जीरो से जीरो कट गए तो हमारा आंसर कितना आ गया, इक्कीस सौ, इक्कीस सौ रुपया आपका क्या आ गया, सी आई। आप इस तरीके से भी, ये हमारा पांचवा तरीका है, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। तो चलिए हम लोग छठा तरीका की ओर चलते हैं, ठीक है, एकदम मजा आ जाएगा। छठा तरीका की ओर बढ़ते हैं हम लोग। चलिए आप इस तरीके से भी बना सकते हो, दस हजार रुपया है मूलधन, चलिए दस हजार लिख दिए। आपको दस प्रतिशत कितना रेट है, दस प्रतिशत, तो दस प्रतिशत बढ़ाइए, सौ में दस बढ़ाएंगे एक सौ दस बट्टा सौ लिख दीजिए। फिर कह रहा है दो वर्ष के लिए, तो फिर से लिख दीजिए एक सौ दस बटा सौ, ये आपका क्या आ जाएगा, ठीक है, यहां से आपका मिश्रधन आ जाएगा। तो कितना जीरो है, चार जीरो, यहां भी चार जीरो, कैंसिल हो गया। ग्यारह में ग्यारह से गुना करेंगे, मतलब ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस और दो जीरो, तो कितने आ गए, बारह हजार एक सौ। बारह हजार एक सौ क्या आ गया हमारा मिश्रधन आ गया। मिश्रधन में से मूलधन घटा देंगे यानी दस हजार, मिश्रधन में से मूलधन घटाइए तो कितना आ जाएगा भैया, सी आई आ जाएगा। सी आई हमारा इक्कीस सौ और इक्यासी सौ तो आ रहा है सब में सी आई। तो आज इतना ही, वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक और शेयर तो बनता है भाई, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने में जाता क्या है, एक से एक वीडियो आपको खतरनाक वीडियो और अच्छा वीडियो मिलता रहेगा। और अगर आप इस ट्रिक को नहीं सीखे हैं तो और भी सारा मेरा वीडियो है, उसको एक बार आप जरूर देखें। तो आज इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।